दोस्तों, आप अपने स्क्रीन पर ये kankrej नस्ल की गाय देख रहे हैं और kankrej नस्ल की गाय को फार्म के रूप में भी रखा जा सकता है, जिसको dairy farming हम बोलते हैं। क्या यह संभव है? संभव है तो कैसे? यहाँ पर आप नरेंद्र जी का फार्म देख रहे हैं, आठ साल का kankrej नस्ल के पीछे इनका अनुभव है। तो इनसे मैं इस नस्ल की गाय का सुबह से लेकर शाम तक का क्या रूटीन ये अपने फार्म पर अपनाते हैं वो जानना चाहूँगा, और साथ में इनकी फीडिंग कैसे करते हैं, इनको क्या खिलाते हैं और कैसे कैसे खिलाते हैं, ये दोनों बातें आज की video में आपको kankrej नस्ल के बारे में जानने को मिलेंगी। तो चलिए दोस्तों, video शुरू करते हैं। आप देख रहे हैं farming Guru ji YouTube channel और मैं हूं आपका दोस्त सुरजीत सिंह। सर जी नमस्कार।
नमस्कार,
सर सबसे पहले तो आप कोई हमारा नया दर्शक जुड़ा हो तो एक बार प्लीज़ अपना परिचय बता दीजिए हमारे दर्शकों को।
मेरा नाम नरेंद्र सिंह चतुर सिंह जाडेजा है।
हाँ जी सर।
मेरा गांव नानी खाकर, तहसील मांडवी, जिला कच्छ, गुजरात।
हाँ जी। तो सर ये आपके पास kankrej नस्ल की सारी गोमाता है, मैं जो आप देख रहा हूँ इधर दोस्तों, ये एक बाड़ा और इसके ठीक दूसरी तरफ भी गाय है।
हम्म
तो सर इनका आपके फार्म का सुबह से लेकर शाम तक का रूटीन बताइए प्लीज़, ताकि लोगों को ये पता चल सके कि इस नस्ल को भी dairy farming की तरह रखा जा सकता है। तो आपका रूटीन बताइए प्लीज़, सुबह से लेकर शाम तक।
हम हमारा सुबह गौशाला में एंट्री पाँच बजे हम कर देते हैं।
ठीक है।
पाँच से सात बजे दूध दूध निकालने का समय है, तभी हम दोनों मिल्किंग और नॉन मिल्किंग, ये हमारी नॉन मिल्किंग यानी बछड़िया और प्रेग्नेंट गाय ये इधर रहती हैं, और मिल्किंग गाय वो दूसरा वाड़ा है, वो आपको दिखाएंगे अलग से।
हम्म। हाँ हाँ।
तो पहले सभी को खाना खिला देते हैं सुबह पाँच बजे आके, मिल्किंग को भी और नॉन मिल्किंग को।
और नॉन मिल्किंग को, ठीक है।
अगर रहा तो हरा चारा रचका, अगर कम रहा तो फिर सूखा चारा डाल देंगे, गवार का चारा है, मूंगफली का चारा है।
हम्म हम्म।
और उसके बाद इनको दाना नहीं खिलाते नॉन मिल्किंग को, और मिल्किंग वाली को उसके बाद दाना, दूध निकालने के समय दाना देते हैं अलग से।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
और दाना नहीं कैसे, और, और दाने में भी मैं हम खुद का फार्मूला में बनाता हूँ
वो आपसे बाद में पूछूंगा, दाने का आप बाद में बताना। आप पहले सुबह पाँच बजे नॉन मिल्किंग को यहीं छोड़ दिया, मिल्किंग की मिल्किंग कर ली, उसके बाद फिर क्या रूटीन रहता है इनका?
रच का, हाँ मिल्किंग कर ली, हाँ हाँ नॉन मिल्किंग को इधर ही हरा चारा या सूखा चारा खिला दिया, मिल्किंग को हरा चारा और दाना दोनों।
हम्म।
फिर मिल्किंग पाँच से सात बजे तक मिल्किंग हो जाएगा। फिर सात साढ़े सात बजे तक हम ऐसे नाश्ता करना है, चाय वाय पीना है, तो पी के साढ़े सात आठ बजे गाय घूमने निकल जाती है बाहर।
हम्म। हम्म हम्म। अच्छा।
और अभी तो सुबह खाना अभी कुछ बाहर जंगल में खाने का कम है, इस इस वजह से देना पड़ता है, अदरवाइज हम रात को ही देते हैं। अभी कम हो गया तो हम दोनों टाइम शुरू कर दिया खाने का।
अच्छा। अच्छा।
लेकिन 365 डेज बाहर तो खाना खा के भी वॉकिंग के लिए भी अगर कुछ नहीं है फिर भी चार बजे तक तो बाहर जाएगी जाएगी
अच्छा अच्छा। यहाँ बाहर खाने के लिए नहीं है तो यहाँ खिला के फिर भी जाएगी जाएगी।
जाएगी जाएगी, एक्सरसाइज के लिए जाएगी जाएगी, हाँ।
अच्छा अच्छा।
और लेकिन ये ना धरती माता का पेट है, कुछ ना कुछ तो खा के ही आएंगी।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
और फिर इस इस वजह से क्या होता है मालूम है, जब बारिश होएगी और जब भी घास खिलाने के लिए हम बाहर लेके जाना है तो इनको कष्ट नहीं होएगा, क्योंकि वो यूज टू है, ट्रेंड है उसको, उस वजह से।
हम्म हम्म हम्म
अदरवाइज तो वो थोड़ा थकान रहेगा, वो जमेगी नहीं, भाग दौड़ करेगी। इस वजह अगर पहले से थ्री सिक्स तीन सौ पैंसठ दिन हम उसको बाहर बुलाएं घुमाएंगे तो जब इस बारिश में जब घास होएगी तो तीन चार महीने हमको परेशान नहीं करेगी और ख़ुद भी परेशान नहीं होएगी।
हम्म
और फिर हमारी गाय चार साढ़े चार बजे वापस आती है, फिर दोनों टाइम पाँच से सात, अभी देखिए पाँच बजे तो हमने इनको दे दिया खाना, पाँच बजे मिल्किंग उधर दूध निकालना शुरू हो गया और दाना निकालना शुरू हो गया। सात बजे फिर वो दूध निकालने के बाद वो वाली गाय वापस उधर खाना दाना खा के वो इधर इसी साइड में आ जाएगी। मिल्किंग गाय भी उनको बंधन खाली सुबह दो घंटे, शाम को दो घंटे, बाकी किसी को रस्सी में बांध के ही नहीं रखने का।
अच्छा अच्छा। ठीक ठीक ठीक। सर उसके बाद ये पूछना चाहूँगा कि आप फीड में क्या क्या खिलाते हो इनको, वो और थोड़ा सा अंदाज़ा दे दीजिए प्लीज़।
फीड में देखिए मैं खुद का स्टडी करके बाज़ार से जो फीड मिलता है उसको मुझे मैं अनुभव किया, इतना जो जितना चाहिए उतना सौ टका अनुभव नहीं मिला मुझे और थोड़ा महंगा भी पड़ता है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म
तो मैं अनाज, कठोल और जो तेलीबिया तेल जो जिसको कहते हैं वो खली, वो तीनों मिला के पचास टका अनाज, अनाज में कोई भी मकई, बाजरा और गेहूं, ये जो भी सस्ता मिले वो अपने पास गरगंटी है उसमें पीस के अनाज हो गया।
मतलब पचास किलो आप मोटा, फिफ्टी परसेंट मोटा अनाज लेते हो, जो भी सस्ता हो वो अनाज लेते हो।
पचास टका, फिफ्टी परसेंट, हाँ मोटा अनाज, दाने, हाँ, अना, हाँ, सस्ता अन, अन, अनाज लेते
हाँ जी ठीक है। और ये खली जो आपने बताई है कितने?
हैं वो पच्चीस टका, वो वो हाँ, तो क्योंकि मैं मूंगफली हर बार बोता हूँ, हम हमारी मेन फसल बारिश में मूंगफली लेते हैं हम, तो मूंगफली का तेल हम डायरेक्ट इधर से बेचते हैं, तो मूंगफली का खली हमका बाय प्रोडक्ट हो गया, वो, वो पचास पच्चीस टका में वो खली आ जाएगा, मूंगफली का ऑर्गेनिक खली
पच्चीस परसेंट खली लेते हो। अच्छा अच्छा। तो पूरे साल मूंगफली का खली ही चलाते हो?
चलाते हैं, हाँ ठीक है।
ठीक है ठीक है।
और फिर पच्चीस टका में कट कठोड़ का कोई कुछ भी, माने चुन्नी कोई भी, तुअर चुन्नी, चना चुन्नी या उड़द चुन्नी, या हमारे पास गम गुआर रहता है, गुआर उसको भी पीस के खिलाते हैं।
हम्म हम्म, अच्छा।
पच्चीस टका कठोड़ हो गया, पच्चीस टका खली हो गया और पचास टका अनाज हो गया। और हाँ, और और इसमें गुड़ डालता हूँ मैं, पशु को पचास से सौ ग्राम जो रोज़ का गुड़ मिल जाए और पचास ग्राम मिनरल मिक्सचर और पचास से सौ ग्राम मीठा, ये ये नमक, ये सभी मिला के उसका परफेक्ट डाइट बन गया।
एक क्विंटल का रेशो हो गया ये। अच्छा अच्छा अच्छा। मीठा,
और इससे इसके जैसा मेरा रिजल्ट और किसी धान्य में नहीं मिला है।
अच्छा अच्छा। ये आपका खुद का डाइट प्लान है इनके लिए जो चलता।
हाँ, अगर अभी कभी कभार किस वजह से रह गया और एक दो दिन से फ़र्क नहीं पड़ा, अगर आठ दस दिन मेरे पास नहीं रहा और किस वजह से एक दो बार हो गया है, ऐसा तो नहीं होता है, लेकिन एक दो बार हुआ है तो हमने अनुभव लिया है, हमारा प्रोडक्शन बीस टका कम हो जाता है अगर ये नहीं हुआ तो, दूसरा फीड दिया तो होता ही है।
हम्म हम्म हम्म। हाँ दूसरा फीड दिया तो हाँ बिल्कुल बिल्कुल होता है, ये साइंटिफिक बात है ये। तो दोस्तों इस प्रकार कांकरेज नस्ल को पूरा इनका सुबह से लेकर शाम तक का क्या रूटीन रहता है, क्या खिलाते हैं, क्या डाइट प्लान रखते हैं, वो सारी बातें आज की video में आपने जानी। video आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जो भाई बहन पहली बार इस चैनल की video देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसी आने वाली video का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। यह फ्री ऑफ कॉस्ट है। अपनी वाणी को विराम देता हूं। धन्यवाद। जय हिंद, जय जवान, जय किसान, जय गौ माता, जय गोपाल। नरेंद्र भाई जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद।